सारे भ्रष्टाचारियों की, सारे चोरों की बस एक ही पार्टी बनकर रह गई है, वो है भाजपा पार्टी। ये उस युग के रावण हैं जो नाम के सहारे देश को ठग रहे हैं, युवा को ठग रहे हैं, इस देश की पीड़ित बेटी को ठग रहे हैं। क्योंकि ये ये जो ब्रिटिश की अंग्रेज़ सरकार थी, उससे भी बहुत गंदी राजनीति कर रहे हैं। सत्ता में आने के लिए इन्होंने जुमलों का इस्तेमाल किया। बहुत हुआ देश की बेटियों और नौजवानों पर अत्याचार, अब नहीं चाहिए मोदी सरकार। हमारे CONGRESS पार्टी ने नारा दिया था, गरीबी हटाओ, और इन्होंने क्या नारा दिया है कि गरीब को ही हटाओ। अमीर अमीर हो रहा है, गरीब गरीब हो रहा है। ना ही किसी का साथ है, ना ही किसी का विकास है। अगर साथ है तो उद्योगपतियों का है, ADANI अंबानी का है। जब इलेक्शन पास आता है, चुनाव पास आता है, तो जिक्र ललित मोदी, नीरव मोदी, हिंदू मुसलमान, मंदिर मस्जिद, आस्था का करने लगते हैं। ये मुद्दों से भटकाते हैं।
आजकल हमारे प्रधानमंत्री जी किसी हिंदुस्तानी को कभी गले लगा के देखा? ट्रंप को गले लगाया, ओबामा को गले लगाया, उनकी मिसेज को इन्होंने डायमंड रिंग दी, औरों को गले लगाते हैं, अपने हिंदुस्तान के कभी नहीं लगाया। हमने तो नहीं देखा, आप लोगों ने देखा हो तो देख लो।
ये सब चुनावी स्टंट है। ये इनको चुनाव जब पास आता है, क्यों जब ही क्यों याद आता है? ये मुद्दों पर बात नहीं करते। ये बात करेंगे हिंदू हिंदू मुस्लिम पर, हिंदू मुस्लिम भाईचारे को तोड़ने पर।
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. देश में आने वाले समय में 2024 में लोकसभा चुनाव है और पूरे देश में इसकी सरगर्मी बनी हुई है। पक्ष और विपक्ष दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप की जो सिलसिले हैं वो चल रहे हैं। इसी का चर्चा करने हम कुछ लोगों के बीच बैठे हैं, लेकिन आप नाम बताने से क्यों इनकार कर रहे हैं?
देखिए, आज की डेट में सच बोलने पे एफआईआर हो जाती है, तो इसलिए नाम क्या बताना।
हम्म। तो डर रहे हैं आप?
नहीं नहीं, डर नहीं रहे, मतलब हम प्रशासन को तंग नहीं करना चाहते, ना उनके कागज़ कम होंगे, किसी की कार्रवाई करेंगे, कोई एम्प्लॉय बेकार होएगा, क्या फ़ायदा, इसलिए हम किसी को वो नहीं कर रहे, लेकिन सच्चाई बोलेंगे तो डर लगता है।
अच्छा।
हाँ,
अच्छा, क्या कहेंगे, हर हर मोदी, घर घर मोदी, इस बार फिर मोदी आ रहे हैं।
अब जो मर्जी आए सर, हरिद्वार के अंदर आस पड़ोस के जो देहात के जो घर हैं उनमें बाढ़ आ गई है।
हम्म।
आप ये देख लीजिए, एक चावल, एक, एक किलो चावल, दो किलो आटा और एक पाउच जो है सरसों के तेल का उन्होंने उस बाढ़ के टाइम में दिया। और इतना बजट आता है उनका कुंभ का और बाढ़ग्रस्त एरिए का, वो सब कह दिया बस इसी में गुजारा करो।
हम्म।
तो हमारे ऋषिकेश के पास गंगा जी बहती हैं, वहाँ पर हमारे मित्रों का फ़ोन आया था, वो बता रहे थे भैया हम बहुत परेशान हैं और ऐसे ऐसे है। मैंने कहा प्रशासन ने क्या मदद करी? कह रहे प्रशासन ने कोई मदद नहीं करी है, यही चीज़ दी है, एक थैले में तीन किलो चावल, दो किलो आटा, एक दाल का पाउच और एक कड़वे तेल का पाउच, ये सब मदद करी।
हमारे साथ मेहताब हिंदुस्तानी भी हैं, क्या कहेंगे आप लोग मोदी से क्यों चिढ़े हुए हैं?
देखिए, हम MODI जी से नहीं चिढ़े हुए।
हम्म।
हम जो हैं, ये इनकी विचारधारा है, जो हमारे देश की संस्कृति है, हमारे देश की एकता है, देख हमारे देश का जो भाईचारा है,
हम्म। हम्म।
अगर इसको कोई भी ख़त्म करेगा, चाहे कोई भी हो, हम उसके सामने खड़े होंगे। हम अपने देश के साथ हैं। हम हम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई इस चीज़ को ये ज़िंदा रखना चाहते हैं।
तो प्रधानमंत्री भी तो वही हैं, उनसे बड़ा राष्ट्रभक्त कौन है? चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं।
देखिए, ये तो मैंने आपके मुंह से सुन रहा हूँ कि चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं।
नहीं, एक इंटरव्यू देते हैं, वहाँ पर एंकर पूछती है कि आप कौन सा टॉनिक पीते हैं, इतना मेहनत करते हैं, चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं।
हाँ, बिल्कुल सही कहा एंकर जो पूछ रही थी, टॉनिक मैं बता देता हूँ। अगर वो ढाई लाख रुपए मशरूम की रोटी खाएंगे, जो गरीब को ये भी पता नहीं कि मशरूम की रोटी होती क्या है, चौदह लाख रुपए का सूट पहनेंगे, ढाई लाख रुपए की घड़ी पहनेंगे, डेढ़ लाख रुपए का पेन पहनेंगे। अगर इन चीज़ों को अपने ऊपर ध्यान न देकर देश पर ध्यान दिया जाए, आप बताइए महीने का कम से कम ढाई करोड़ रुपए का उनका खर्चा है, साल का कितना हो गया? अगर वो अपने ऊपर ध्यान ना देकर देश गरीब देश की गरीब जनता पर अगर वो खर्च हो तो मेरे देश की जनता गरीब ही नहीं रहेगी।
हम्म।
ये खाली सत्ता में आने के लिए इन्होंने जुमलों का इस्तेमाल किया। देखिए, पहले हमारे CONGRESS पार्टी ने नारा दिया था गरीबी हटाओ, और इन्होंने क्या नारा दिया है कि गरीब को ही हटाओ, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अमीर अमीर हो रहा है, गरीब गरीब हो रहा है। और कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। ना ही किसी का साथ है ना ही किसी का विकास है। अगर साथ है तो उद्योगपतियों का है, ADANI अंबानी का है। अगर किसी का विकास है, ADANI अंबानी, ललित MODI, नीरव MODI, विजय माल्या, मेहुल चौकसी, इन जैसों का। आप बताइए, क्या उनके खिलाफ एक्शन लिया गया? क्या वो गरीब जनता के टैक्स का पैसा नहीं था? गरीब जनता खून पसीना की कमाई को कमा कर टैक्स देती है, तो क्या वो अपने घर से लेकर आए थे? कब आएंगे ललित MODI? जब इलेक्शन पास आता है, चुनाव पास आता है, तो जिक्र ललित MODI, नीरव MODI, हिंदू मुसलमान, मंदिर मस्जिद, आस्था का करने लगते हैं। ये मुद्दों से भटकाते हैं। अब मुझे बताइए, आज ज़ीरे का रेट बताइए कितना है? आप प्याज का रेट देख लीजिए, सिलेंडर का रेट देख लीजिए,
टमाटर का दाम घट गया ना।
अरे आज भी कितना है बताइए, कितना है टमाटर का रेट? आज भी चालीस पचास है नहीं? तो गरीब आदमी तो आज भी सोचेगा टमाटर लाने के लिए। उस उस तरह से उसकी कमाई भी तो होनी चाहिए ना। महंगाई अलग बात है, कम से कम उसका बजट भी तो होना चाहिए।
अब जी ट्वेंटी की बैठक शुरू होने जा रही है, अच्छी बात है देश के लिए, मगर आपने सात दिन के लिए दिल्ली को बिल्कुल बंद कर दिया। जो हम जैसा इंसान है, थर्ड क्लास सेकंड क्लास वाला, जो रोज़ का खाना कमाने वाला है, वो क्या करेगा? क्या इनके आगे हाथ फैलाएगा, भीख मांगेगा?
तमाम विकास कर दिए हैं प्रधानमंत्री ने, कितने सारे काम कर दिए, गरीबों के लिए कितना काम किया, आवास योजना, जनधन योजना, आयुष्मान योजना, तमाम योजनाएँ लाते हैं लगातार।
कोई योजना नहीं है मध्य प्रदेश में, आप देख लीजिए एक ही नंबर पर सबके आयुष्मान कार्ड चल रहे हैं। और अभी तो देखना कर्क की एक रिपोर्ट आ रही है, कितने घोटाले निकलेंगे। राम मंदिर के ट्रस्ट में भी इन्होंने उसको भी नहीं छोड़ा, हम आस्था को भी नहीं छोड़ा इन्होंने। और ये उस युग के रावण हैं जो नाम के सहारे देश को ठग रहे हैं, युवा को ठग रहे हैं, इस देश की पीड़ित बेटी को ठग रहे हैं, जिसके सहारे ये आए थे। मगर आपको एक बात बताना चाहता हूँ, 2024 में यही बेटी और यही किसान और यही बेरोजगार युवा इनको जवाब देगा वोट की ताकत से। और आने वाले समय में 2024 में प्रधानमंत्री के रूप में माननीय राहुल गांधी जो देश का विकास करेंगे, जो देश की शिक्षा को आगे बढ़ाएँगे, क्योंकि
राहुल गांधी पप्पू की छवि वाले नेता हैं, वो उनसे कुछ नहीं हो पाएगा।
देखिए मेरी बात सुनिए,
संसद में जो है अश्लील हरकतें करते हैं, स्मृति ईरानी को फ्लाइंग किस दे रहे हैं।
आप GROUND REPORT पर जाइए, आप पूरे दिल्ली में ही चलिए, देश तो बहुत बड़ा है। आज वो 85 परसेंट सबसे लोकप्रिय नेता हैं और प्रधानमंत्री की दौड़ में भी, जिनको ये पप्पू कहते हैं ना, जिन पर दस दस डिग्रियाँ हैं, अगर काश ये राहुल गांधी पे ध्यान ना देकर CONGRESS पे ना ध्यान देकर देश पर काम कर लेते ना, जितना इन्होंने उनकी छवि ख़राब करने पर, CONGRESS की छवि ख़राब करने पर पैसा खर्च किया है, तो आज मेरे देश में पचास तो डिग्री कॉलेज होते और पचास एम्स हॉस्पिटल होते। मगर राहुल गांधी फर्जी मुकदमों से या प्रियंका जी फर्जी मुकदमों से, ये गांधी परिवार है, डरता नहीं है। मैं भी गांधी परिवार से एक कार्यकर्ता हूँ, मैं सच के साथ खड़ा हूँ। हम मोहब्बत की बात करते हैं, नफ़रत की बात करते हैं। राहुल गांधी मोहब्बत की चाय परोस रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं? नफ़रत की चाय परोस रहे हैं। राहुल गांधी जी ने एक लाइन दी है कि नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ मैं। एक लाइन मैंने जोड़ी है अपनी तरफ से, नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ मैं, और ऐसे ही टूटे हुए भारत को जोड़ रहा हूँ मैं। वो हैं राहुल गांधी। राहुल गांधी आज इस डूबते हुए भारत की नाव है। राहुल गांधी आज इस बुझते हुए भारत की रोशनी है। राहुल गांधी आज देश की बेटी जो पीड़ित है उसकी सुरक्षा है राहुल गांधी।
किसान की
नरेंद्र मोदी जो है देशभक्ति, राष्ट्रभक्ति, देश प्रेम का चाय परोसते हैं।
क्या आप मुझे नहीं मानते राष्ट्रभक्त? मुझे देशभक्त नहीं मानते? इसका
जो भी प्रधानमंत्री योगी मोदी ना कहेगा और जो प्रधानमंत्री के खिलाफ बोलेगा वो राष्ट्रद्रोह में माना जाएगा।
यही तो दिक्कत है। अभी मेरे बड़े भाई इन्होंने कहा कि बोलने में डर लगता है, नाम बताने में डर लगता है, क्योंकि हम सच्चाई बोलते हैं। और जो सच्चा क्रांतिकारी होता है, ये तो हमारे देश के कुछ नेता हैं, हम तो ब्रिटिश सरकार से नहीं डरे।
हम्म।
हम वो क्रांतिकारी हैं कि हमने अपना लहू ज़मीं को पिला दिया, हमने अपना लहू ज़मीं को पिला दिया और वतन का कर्ज था वतन को चुका दिया। हम वो क्रांतिकारी हैं।
हम्म। क्या कहेंगे सर, मध्य प्रदेश में जो है बीजेपी ने ट्वीट किया है कि तीन वर्षों में देखिए पचास हजार शिक्षकों की भर्ती हुई है, इस बात के लिए राज्य सरकार की तारीफ होनी चाहिए। क्या कहेंगे आप इस पर?
जो मध्य प्रदेश पे व्यापम घोटाले और शिक्षा पे घोटाले और एक ही आ, मोबाइल नंबर पर इतने आयुष्मान फ़ायदे लिए गए, बेनिफिट लोगों के काट के और एक ही मोबाइल नंबर पे बेनिफिट दिए गए, वो भर्ती होने पे अपने ही बच्चों को अपने ही स्कूल में विश्व गुरु बनाने की दौड़ में अपने शिक्षकों को भर्ती करने के लिए शाबाशी चाहता है। अरे उससे बढ़िया अपने बच्चों को आप अच्छी तरह टैलेंटेड बॉय बना के कोई अच्छे मेरिट में देते तो शाबाशी लेते तो बढ़िया था।
हम्म। देखिए किस तरीके से एक और ट्वीट किया गया है कि पहली बार ऐसा देखा गया कि प्रधानमंत्री जो है गर्व से सफाई कर्मचारियों के पैर धो रहा है, ऐसा प्रधानमंत्री नहीं मिलेगा कभी।
ये कोई हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, ऐसा प्रधानमंत्री कोई नहीं मिलेगा जो हमारे सफाई कर्मचारियों के चरण छू रहा है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन आजकल हमारे प्रधानमंत्री जी किसी हिंदुस्तानी को कभी गले लगा के देखा? कभी नहीं लगाया, हमने तो नहीं देखा, आप लोगों ने देखा हो तो देख लो। ट्रंप को गले लगाया, ओबामा को गले लगाया, उनकी मिसेज को इन्होंने डायमंड रिंग दी है, औरों को गले लगाते हैं, अपने हिंदुस्तान के किसी आदमी को मैं, मैंने नहीं देखा।
पैर धो दिया, अब क्या चाहिए?
अरे वो पैर, पैर धो दिया, बहुत अच्छी बात है, हमारे वाल्मीकि भाई के पैर छुए हैं, बहुत अच्छी बात है, पर लेकिन किसी को गले तो नहीं लगाया।
हम्म।
आप ये बताओ तो उसे पूरे दस साल के पीरियड में, साढ़े नौ साल के पीरियड में किसी हिंदुस्तानी को मोदी जी ने कभी गले लगाया? नहीं लगाया। और राहुल गांधी जी हमारे पैंतीस सौ किलोमीटर में हजारों लेडीज़ को, बच्चों को, उनको सबको दिल से लगाया, और जिस जिसके दिल से मिलते गए उस दिल के दिल से जुड़ने पर एक आहट आई कि हम सब तेरे साथ हैं।
हम्म।
ये बहुत बड़ी बात।
राहुल गांधी बड़ी देर से जागे हैं, पचास के उम्र में उन्हें समझ आया कि जनता के बीच जाना चाहिए। नरेंद्र मोदी बचपन से ही संघर्ष करते हुए आए हैं।
नहीं, पचास की उम्र में ही करने लगे थे ये, तो बचपन से क्या संघर्ष करा इन्होंने।
हम्म।
राहुल गांधी जी तो क्या, अब राहुल गांधी जी के बारे में ज़्यादातर लोग जानते ही हैं, क्योंकि उनके ऊपर आतंकवादी हमले भी हुए, सारा कुछ हुआ। बेचारे पुलिस के प्रशासन के बीच में उन्होंने पढ़ाई करी, अपने जैसे कैसे जीवनचर्या चलाई है। जैसे जैसे उनको टाइम मिलता गया वो वो वैसे एक्टिव होते चले गए, उसमें तो कोई बात नहीं।
देश की जनता जो है वो अभी भी चाहती है और प्रधानमंत्री भी कहते हैं कि पहली बार हमारा काम देखा गया तब जनता ने दूसरी बार लाया है, अब तीसरी बार फिर वो ही आएंगे, फिर वही झंडा फहराएंगे और देश की जनता भी चाहती है कि नरेंद्र मोदी ही आए।
देखिए, देश का हर युवा, देश की हर बेटी, देश की हर माँ, देश का किसान असुरक्षित समझ रहा है आज अपने आप को। और वो अब पता क्या मांग कर रहा है? बहुत हुआ देश की बेटियों और नौजवानों पर अत्याचार, अब नहीं चाहिए मोदी सरकार। अब यही नारा पूरे हिंदुस्तान में चल रहा है। अब उनको पता कौन चाहिए? अब उनको चाहिए पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री जो देश को चला सके। राहुल गांधी एक ऐसे शख्स हैं जो हर परिस्थिति में आपको ढाल सकते हैं। वो ज़मीनी नेता हैं, ग्राउंड नेता हैं। वो एसी में बैठने वाले या कारों में घूमने वाले नेता नहीं हैं। वो दो हज़ार सिक्योरिटी के बीच में चल चलने वाले नेता नहीं हैं। अगर मेरे देश के प्रधानमंत्री इतने लोकप्रियता हैं तो आप कम से कम एक किलोमीटर चल के तो दिखाएं। अगर आप इतने लोकप्रियता प्रधानमंत्री।
पैर धो तो रहे हैं, सफाई कर्मचारियों के पैर धो रहे हैं प्रधानमंत्री, और क्या चाहिए आपको?
ये सब चुनावी स्टंट है। ये इनको चुनाव जब पास आता है क्यों, जब ही क्यों याद आता है? ये मुद्दों पर बात नहीं करते। ये बात करेंगे हिंदू हिंदू मुस्लिम पर, हिंदू मुस्लिम भाईचारे को तोड़ने पर, ये बात करेंगे आस्था पर, ये करेंगे मंदिर मस्जिद पर। मगर अब जो देश का युवा है जो भटका हुआ था वो समझ चुका है कि क्या हो रहा है, क्योंकि ये ये जो ब्रिटिश की अंग्रेज़ सरकार थी उससे भी बहुत गंदी राजनीति कर रहे हैं। क्योंकि मैडम देश जो चलता है ना सेकुलरिज्म से चलता है, देश एकता से चलता है।
राहुल गांधी भी तो राजनीति के लिए ही सब कर रहे हैं, अपना जो राजनीतिक फायदा है वो देखते हुए लोगों से मिल रहे हैं और जनता के बीच बीच जा रहे हैं।
देखिए, आप एक प्रवा, एक पत्रकार हैं, बहुत समझदार हैं, मुझसे भी ज़्यादा दिमाग रखती हैं। क्या राहुल गांधी ने अपनी दादी को खोया, क्या राजनीति के लिए खोया? क्या अपने पिताजी को खोया बारह साल की उम्र में, क्या राजनीति के लिए खोया? बताइए आप मुझे। अपने चाचा को खोया, क्या राजनीति के लिए खोया? देखिए, इनका बलिदान ना, इनका बलिदान पूरा याद करता है आज भी हिंदुस्तान। इन्होंने शहादतें दी हैं। एक वो एक वो प्रधानमंत्री भी थी जो इस दुनिया से जा चुकी हैं, स्वर्गवासी इंदिरा गांधी। और एक एक ये प्रधानमंत्री है जो कहते हैं हम तो फ़कीर आदमी झोला उठा के चल देंगे। इस देश को प्रधानमंत्री की ज़रूरत है, ना कि फ़कीर की।
इस प्रधानमंत्री की यही तो खास बात है कि वो फ़कीर है, वो नहीं सोचता, उसके अपने परिवार नहीं नहीं है। और राहुल गांधी परिवारवाद के से आते हैं, वो परिवारवाद से छुटकारा दिलाना चाहते हैं प्रधानमंत्री। उनका कोई परिवार नहीं है, वो सिर्फ जो राष्ट्र ही उनका परिवार है, भारत ही उनका परिवार है।
देखिए सुनिए, मैं आपको एक पहेली बताता हूँ। नादानी में घर छोड़ा, ठीक है, जवानी में बीवी को छोड़ा, बुढ़ापे में देश को बेचा, ठीक है, और फिर भी अंधभक्त खुश हैं।
हम्म। हम्म।
समझ रहे हैं आप?
जनता को अंधभक्त बता रहे हैं आप।
बिल्कुल जनता नहीं है, वो अंधभक्त हैं।
हम्म।
मगर हाँ, उनकी आंखों से चश्मा उतरेगा, मैं, मुझे पूरी उम्मीद है वो अपने रास्ते पर आएंगे। और फिर एक बार CONGRESS सरकार 2024 में फुल बहुमत से आ रही है और इस बार जो दूल्हा होंगे वो हमारे माननीय राहुल गांधी जी ही होंगे।
तो INDIA वर्सेस एनडीए की लड़ाई है और पूरे देश में इस बात का सरगर्मी है। हाँ, कुछ बोल।
एक चीज़ और मैं लास्ट अपनी लास्ट बात कहकर ख़त्म करता हूँ।
हाँ।
देखिए मैम, क्रिकेट होता है, जब दो टीमों के बीच में क्रिकेट होता है, मान लीजिए पाकिस्तान INDIA के बीच में क्रिकेट होता है, तो हर देश प्रेमी, हर इंडियन ये चाहता है कि मेरा देश जीते। मैं भी चाहता हूँ। इस बार 2024 में पूरा देश यही चाह रहा है कि INDIA जीते।
INDIA नहीं, वो घमंडिया है।
INDIA ही जीतेगा। घमंडिया उनके लिए हैं, क्रांतिकारियों, क्रांतिकारियों का INDIA है। और एक शेर के साथ अपनी बात को ख़त्म करूंगा।
योगी आदित्यनाथ ने, इस सुन लीजिए उसके बाद, योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि नाम INDIA रख लेने से फितरत नहीं बदलेगी, चोर है थे और चोर ही रहेंगे।
देखिए, योगी आदित्यनाथ जी मेरे भी मुख्यमंत्री हैं, मैं उनका पूरा पूरा सम्मान करता हूँ। सारे भ्रष्टाचारियों की, सारे चोरों की बस एक ही पार्टी बनकर रह गई है, वो है भाजपा पार्टी।
हम्म।
सुबह लिखा शाम लिखा हाले दिल तमाम लिखा, सुबह लिखा शाम लिखा हाले दिल तमाम लिखा, और वो पेन भी दीवाना हो गया जिससे मैंने गांधी परिवार का नाम लिखा।
तो आप गांधी परिवार के दीवाने हैं, इसीलिए राहुल राहुल कर रहे हैं।
मेरा सौभाग्य है कि मैं एक ऐसे एक क्रांतिकारी परिवार को चाहता हूं जिन्होंने अपने देश के लिए अपने आप को न्यौछावर कर दिया।
ठीक है। तो पूरे देश में जो है आने वाले चुनाव को लेकर सरगर्मी बनी हुई है। INDIA वर्सेस INDIA की लड़ाई है और कौन बनेगा प्रधानमंत्री, ये एक बड़ा सवाल है। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। कैमरामैन गौतम के साथ BEAUTY GIRI, JANHIT AWAZ।